जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, मैं खुलेश मार्कंडे CHANDRA ACADEMY के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप लोग का फिर से स्वागत करता हूँ। आज मैं आप लोग के लिए जो वर्तमान में पूरे देश के पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए हैं उनका रिजल्ट आ चुका है और वहां के नए सीएम, जितने नवनिर्वाचित सीएम बनाए गए हैं उनके बारे में पूरा डिटेल आपको बताने जा रहा हूं। ठीक है, देखिए ये है आपका पांच राज्यों के नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री। आप देखोगे छत्तीसगढ़ का श्री विष्णुदेव साय जो बीजेपी के नेता है, इनको यहाँ पर मुख्यमंत्री बनाया गया है। दूसरा देखोगे एमपी, एमपी से हमारे श्री मोहन यादव जी को मुख्यमंत्री बनाया गया है, ये आपका भाजपा के नेता है। दूसरा, तीसरा देखोगे श्री भजन लाल शर्मा जी, ये भी भाजपा के आपके मुख्यमंत्री है। बोला जाए तो पूरे पांच राज्यों में तीन राज्य ऐसी है जहां भाजपा अपनी सरकार बनाई है और एक राज्य जो है तेलंगाना, तेलंगाना के जो आपके सीएम है श्री रेवंत रेड्डी जी, ये आपके कांग्रेस से बने हैं। क्लियर। और एक लास्ट जो है मिजोरम, मिजोरम से हमारे सीएम जिनको बनाया गया है श्री लाल दुहोमा, ठीक है, ये ZPM Zoram people's movement party, इनके द्वारा इनको नियुक्त किया गया है। तो ये पांच आपके सीएम, इनके बारे में हम लोग डिटेल देख लेते हैं। देखो ये मैप देखते हैं इंडिया के मैप में, ये हमारा क्या है राजस्थान, ये क्या है राजस्थान, ठीक है, राजस्थान है जहां बीजेपी की सरकार बनी है। बीजेपी की सरकार, क्या नाम है जी राजस्थान का? श्री भजनलाल शर्मा। उसके बाद ये एमपी की बात करेंगे, ये एमपी मध्य प्रदेश, एमपी मध्य प्रदेश मामा की नगरी थे, ठीक है, बट अब यहाँ पर सीएम कौन बने हैं जी? श्री मोहन यादव जी, यहाँ पर भी बीजेपी की सरकार बनी है। उसके बाद बात करेंगे जस्ट नीचे, अब हमारा आता है छत्तीसगढ़, प्यारा छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में पहली बार ऐसा हुआ है किसी आदिवासी मुख्यमंत्री बनाए गए हैं श्री विष्णुदेव साय जी को, ठीक है, यहाँ पर भी बीजेपी की सरकार बनी है। उसके बाद हम बात करेंगे तेलंगाना, ये तेलंगाना है, यहाँ पर कांग्रेस का सरकार बना है, कांग्रेस का सरकार जिसमें से रेवंत रेड्डी जी को, रेवंत रेड्डी जी को, और एक राज्य यहाँ पर है ये आपका पूर्वोत्तर भारत का पूर्वोत्तर राज्य मिजोरम, जहां पर जेडपीएम पार्टीज की सरकार बनी है। तो ये पांच राज्य हो गए जहां पर अलग-अलग सरकार, अलग-अलग पार्टी की सरकार बनी और पूरे सीएम जो है नए-नए निर्वाचित है, उनके बारे में देखें। अब थोड़ा हम लोग डिटेल देख लेते हैं इसके बारे में, चलो डिटेल देखते हैं। ये हमारा सबसे प्यारा छत्तीसगढ़, जो भी विधानसभा इलेक्शन हुआ है उनसे क्वेश्चन श्योर है आना। तो आप छत्तीसगढ़ का जो एक वीडियो बना है रोहित सर ने बनाया है इलेक्शन से संबंधित, वो भी वीडियो सबको देखना है और साथ में ये वीडियो भी देखना जरूरी है, क्योंकि ये पांच राज्य में जो नवनिर्वाचित प्र-, नवनिर्वाचित जो मुख्यमंत्री है इससे भी संबंधित क्वेश्चन से पूछा जा सकता है। चलो आइए राज्य जहां का मुख्यमंत्री बनाया गया है वो है विष्णुदेव साय जी को। ठीक है, विष्णुदेव साय जी को जो छत्तीसगढ़ के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री है। यदि क्रम की बात किया जाए तो क्रम में ये छठवें क्रम की, छठवां क्रम का मुख्यमंत्री है। और व्यक्तिगत की बात किया जाए तो ये जो है चौथे क्रम का है। ठीक है, व्यक्तिगत में चौथे क्रम का मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ का और क्रम के हिसाब से छठवें क्रम का। और आपको बता दूं ये जो है छत्तीसगढ़ के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री है। इनके विधानसभा सीट जहां से विजय होकर के आए हैं वो है आपका कुनकुरी, कुनकुरी विधानसभा क्षेत्र से इन्होंने जीत हासिल की है। अच्छा, तीन ऐसे राज्य है जहां पर दो दो उप मुख्यमंत्री बनाया गया है, एक हमारा छत्तीसगढ़, एमपी, फिर आपका राजस्थान। तो छत्तीसगढ़ के जो छत्तीसगढ़ के दो उप मुख्यमंत्री है, अरुण साव जी, ये आप जानते होंगे, ये भाजपा प्रदेश अध्यक्ष थे। इन्होंने कहां से जीत हासिल की है जी? लोरमी से, लोरमी, ठीक है, लोरमी विधानसभा क्षेत्र से। और दूसरे है विजय शर्मा जी, इनको मिला है कवर्धा से, कवर्धा से इन्होंने जीत हासिल की है। ठीक है, मोहम्मद अकबर जी को हराया है इन्होंने। क्लियर है। अभी वर्तमान में विधानसभा अध्यक्ष किसको बनाया जाएगा जी? वो है आपका पूर्व सीएम रमन सिंह। राज्यपाल हमारे छत्तीसगढ़ का श्री विश्वभूषण हरिचंदन, ठीक है, श्री विश्वभूषण हरिचंदन जी वर्तमान में राज्यपाल है, क्योंकि इनके द्वारा अभी शपथ ग्रहण करवाया जाएगा। अनुच्छेद एक अनुच्छेद एक में बताया गया है कि किसी भी राज्य की मुख्यमंत्री या उनके कैबिनेट मंत्री को राज्यपाल के द्वारा आपका शपथ ग्रहण करवाया जाएगा। ठीक है, चलो हम लोग देखते हैं छत्तीसगढ़ में कुल विधानसभा सीट कितने हैं। आप सभी को पता है 90 विधानसभा सीट है। 90 विधानसभा सीट में आपको 15 परसेंट जो यहाँ से जितने विधायक रहेंगे इनको मंत्री बनाया जाएगा। तो देखो छत्तीसगढ़ में चौवन जो सीट है वो भाजपा को प्राप्त हुआ है और 35 सीट कांग्रेस को, और एक सीट आपको देखा जाए तो छत्तीसगढ़ बनने के बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई नई पार्टी सामने आया है। वो पार्टी है आपका गोंडवाना गणतंत्र पार्टी। और ये पार्टी जो है कौन सी विधानसभा से है जी, थोड़ा देख लो इसको, पाली तानाखार, ये आपका कोरबा जिला, कोरबा जिला में स्थित है। यहां से आपका एक सीट मिला है इस बार, ये आरक्षित सीट है एसटी लोगों के लिए। यहां से आपका तुलेश्वर, तुलेश्वर सिंह मरकाम, मरकाम, इन्होंने जीत हासिल किया है। क्लियर है? तानाखार, ये आपका पाली तानाखार सीट है, ठीक, विधानसभा सीट जहां जो आरक्षित है एसटी लोगों के लिए, और यहां से विजय हासिल किए हैं तुलेश्वर सिंह मरकाम। क्लियर है? देखो तीन लोग का फोटो लगा है, ध्यान रखना, ये हमारे श्री विष्णुदेव साय जी जो मुख्यमंत्री बने हैं, और दो आपका डिप्टी सीएम है, एक अरुण साव लोरमी विधानसभा से और एक है विजय शर्मा जो है आपका कवर्धा से। चलो आइए अगले राज्य की ओर चलते हैं। नेक्स्ट देखो।
जय हिंद, जय जोहार। मैं स्वप्निल तिवारी CHANDRA ACADEMY के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। आप सभी के लिए महत्वपूर्ण सूचना है कि CHANDRA ACADEMY की ऑफलाइन कक्षाओं के साथ अब आप CHANDRA ACADEMY की ऑनलाइन कक्षाएं भी ज्वाइन कर सकते हैं। CHANDRA ACADEMY की ऑनलाइन कक्षाएं अब आप लाइव या रिकॉर्डेड दोनों मोड पर ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव कक्षाएं अर्थात ऑफलाइन कक्षाओं को आप घर बैठे अपने मोबाइल पर देख सकते हैं और रिकॉर्डेड क्लासेस को आप कक्षाओं के बाद किसी भी समय पर भी देख सकते हैं। यदि आप इस ऑनलाइन कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस क्यूआर को स्कैन करके भी CHANDRA ACADEMY online classes application download कर सकते हैं या नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हैं। CHANDRA ACADEMY online classes के सारे डेमो लेक्चर्स हमारे एप्लीकेशन पर उपलब्ध हैं। इसके अतिरिक्त आप CHANDRA ACADEMY के official YouTube channel CHANDRA ACADEMY the guide से भी डेमो लेक्चर्स अटेंड कर सकते हैं। इसके साथ ही आप मेरे YouTube channel Swapnil Tiwari CHANDRA ACADEMY पर भी डेमो लेक्चर्स देख सकते हैं। यदि आप CGPSC prelims plus Vyapam की कक्षाएं ज्वाइन करना चाहते हैं तो यह लाइव मोड और रिकॉर्डेड मोड दोनों में उपलब्ध है। प्री प्लस व्यापम के कक्षाओं की वैधता वैलिडिटी एक साल की रहेगी। इसके साथ ही आपको कंप्लीट रिकॉर्डेड कोर्स तो उपलब्ध होगा ही, साथ ही एक साल तक जितने भी नए लेक्चर्स बनेंगे, अपडेटेड लेक्चर्स रहेंगे, वो भी आपके कोर्स में ऐड कर दिए जाएंगे। सीजीपीएससी मेंस की कक्षाएं भी लाइव और रिकॉर्डेड दोनों मोड में उपलब्ध है। सीजीपीएससी मेंस कक्षाओं की विशेषता यह है कि वर्तमान में इस कोर्स के अंतर्गत 1500 से अधिक वीडियो लेक्चर्स उपलब्ध है और दो साल की वैलिडिटी आपको मिलेगी। इस दो साल में जितने भी नई कक्षाएं बनेंगी वह आपके कोर्स में ऐड कर दी जाएंगी। यदि आप सिर्फ व्यापम की परीक्षाओं की तैयारी करना चाहते हैं, जैसे हॉस्टल वार्डन, पटवारी, मंडी निरीक्षक, राजस्व निरीक्षक एवं बहुत सारी व्यापम की परीक्षाओं के लिए, तो हमारा वन ईयर का रिकॉर्डेड कोर्स अवेलेबल है, जिसकी फीस मात्र छह सौ निन्यानवे रुपए है, जिसमें व्यापम की सभी परीक्षाओं की तैयारी के लिए सारे रिकॉर्डेड लेक्चर्स, बारह सौ से अधिक रिकॉर्डेड लेक्चर्स उपलब्ध है। इसके साथ ही यदि आप किसी इकोनॉमिक डिफिकल्टीज से गुजर रहे हैं या एक बार में फीस देने में असमर्थ है, तो CHANDRA ACADEMY online classes में आपके लिए मंथली सब्सक्रिप्शन प्लान भी उपलब्ध है। आप मात्र नौ सौ रुपए की फीस में सीजीपीएससी प्री मेंस और व्यापम, जिसके अंतर्गत 2000 से अधिक वीडियो लेक्चर्स उपलब्ध है, ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आप सिर्फ मैथ्स और रीजनिंग का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो जी हाँ, मैथ्स और रीजनिंग के कोर्स की वैलिडिटी रहेगी छह महीना और मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपए की फीस के साथ आप मैथ्स और रीजनिंग 200 से अधिक वीडियो लेक्चर का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ ही व्यापम की विभिन्न परीक्षाओं के लिए कंप्यूटर का विशेष रिकॉर्डेड कोर्स उपलब्ध है, जिसकी फीस रहेगी मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए। CHANDRA ACADEMY ऑनलाइन क्लासेस की एक प्रमुख विशेषता यह है कि आप यहाँ पर एक ही विषय कई विषय विशेषज्ञों से पढ़ सकते हैं। जल्द से जल्द CHANDRA ACADEMY online classes application download कीजिए और अधिक जानकारी या किसी भी प्रकार के डाउट के लिए नीचे दिए गए नंबर में आप संपर्क कर सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं।
तीन राज्य है जहाँ पर बीजेपी के सरकार बना है। एक राज्य हो गया हमारा प्यारा छत्तीसगढ़ और दूसरी की बात करेंगे मध्य प्रदेश, मामा जी की नगरी, जो अभी वर्तमान में सीएम नहीं बन पाए हैं, उनके जगह में दूसरे को बनाया गया है। ठीक, अब देखो यहाँ के सीएम कौन है जी? यहाँ के जो नए सीएम बनाए गए हैं श्री मोहन यादव जी। क्लियर है, अभी नए चेहरे को मौका दिए हैं। ठीक, मोहन यादव जी, इनका विधानसभा क्षेत्र सीट की बात किया जाए तो उज्जैन दक्षिण, उज्जैन दक्षिण, ये हमारे मोहन यादव जी। क्लियर, यहाँ पर भी दो उप मुख्यमंत्री बनाए गए हैं। कौन कौन है? एक राजेंद्र शुक्ला जी है और दूसरा आपका जगदीश देवड़ा जी है। दोनों के फोटो लगे हुए हैं, ये आप देख सकते हो। क्लियर है। विधानसभा अध्यक्ष की बात करेंगे तो यहाँ नरेंद्र सिंह तोमर, जो केंद्रीय मंत्री, ठीक है, कैबिनेट में ये ऑलरेडी केंद्रीय मंत्री थे, तो अभी इनको क्या बना दिया गया है? विधानसभा अध्यक्ष। ठीक है, यहाँ के राज्यपाल कौन है? मंगू भाई छगन भाई पटेल, जिनके द्वारा शपथ ग्रहण करवाया जाएगा। आपको बता दिया हूं एक सौ चौसठ अनुच्छेद एक सौ चौसठ आर्टिकल 164 में इसकी चर्चा। यहाँ पर टोटल विधानसभा सीट है आपका 230। कितने विधानसभा? 230, जिसमें से भाजपा को कितना मिला है? 163। भाजपा फुल बहुमत से यहाँ पर विजय हासिल किया है। और कांग्रेस को कितना मिला है? 66, छियासठ, और अन्य पार्टी को एक। तो ध्यान रखना, एक होता है सत्ता पार्टी जिन्होंने जीता है और दूसरा है विपक्ष पार्टी। टोटल सीट में से 10% सीट प्राप्त करना अनिवार्य है, तो वो आपका विपक्ष पार्टी कहलाएगा। तो यहाँ पर कौन आगा? कांग्रेस। नेक्स्ट राज्य देखते हैं जहाँ पर फिर बीजेपी की सरकार बना है, ये हमारा राजस्थान। ठीक है, राजस्थान में सीएम बनाया गया है श्री भजनलाल शर्मा। ठीक है, भजनलाल शर्मा जी को ये इनका विधानसभा क्षेत्र कौन सा है? ये है आपका सांगानेर। सांगानेर विधानसभा क्षेत्र है, ये जयपुर के पास है, जयपुर।
जयपुर पिंक सिटी, ठीक है। अब उप मुख्यमंत्री की बात करेंगे, यहाँ पर भी दो लोग को बनाया गया है, एक दीपा कुमारी और एक प्रेमचंद बैरवा, एक महिला है और एक पुरुष, और ये आपका क्या है, सीएम जी है, ठीक है। राजस्थान के जो विधानसभा अध्यक्ष बनाया गया है वासुदेव देवनानी जी को। राजस्थान का राज्यपाल वर्तमान में कौन है जिनके द्वारा शपथ ग्रहण करवाया जाएगा, वो है कलराज मिश्र जी, ठीक है, क्योंकि राज्यपाल राज्यपाल भी इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ कुल कितने सीट है, 200 सीट है। 200 सीट में फिर यहाँ पर भाजपा की सरकार बनी है, भाजपा को कितना मिला है, 115। सरकार बनाने के लिए आपको पता है 50 परसेंट प्लस वन, ठीक है, पचास परसेंट प्लस एक यदि सीट मिलता है तो वो अपनी सरकार बना सकता है। दूसरा यहाँ पर जो विपक्ष की पार्टी है वो है आपका 69 उनको प्राप्त हुआ है, उनहत्तर सीट। चलो ये हो गया हमारा राजस्थान का। अब अगला आएगा तेलंगाना। तेलंगाना में सरकार किसकी बनी है? ये पांच राज्य में एकमात्र ऐसी राज्य जहां पर कांग्रेस की सरकार बनी है। यहाँ के जो हमारे सीएम है डॉक्टर रेवंत रेड्डी जी, जिन्होंने किसको हर मतलब ये किसके जगह स्थान लेंगे, चंद्रशेखर राव। इसके पूर्व सीएम कौन थे तेलंगाना के? डॉक्टर चंद्रशेखर राव, उनके स्थान ये लेंगे। क्लियर है? चलो विधानसभा सीट देखिए, कोंडागल, इनका विधानसभा सीट कोंडागल तेलंगाना में ही है, ठीक है, ये है इनका विधानसभा सीट। उप मुख्यमंत्री देखो यहाँ पर केवल एक बनाए हैं, तीन ऐसे राज्य जहां पर भाजपा की सरकार है तीनों पर दो दो उप मुख्यमंत्री बनाए हैं। यहाँ उप मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री कौन है? मल्लू भट्टी विक्रमार्क, ये वल्लू मल्लू भट्टी विक्रमार्क, इनको तेलंगाना का उप मुख्यमंत्री। विधानसभा अध्यक्ष कौन है जी? दाम प्रसाद कुमार जी को विधानसभा अध्यक्ष बनाया गया है। तेलंगाना का राज्यपाल जो है तमिलिसै सौंदरराजन, ये नाम है इनका, ठीक है, ध्यान रखना। यहाँ पर कुल विधानसभा सीट की बात किया जाए तो 119 विधानसभा सीट है, जिसमें से भाजपा को प्राप्त हुआ है 64, चौसठ। और विपक्ष की पार्टी बनेगी वो है भारत राष्ट्र समिति, जिनका वर्तमान अध्यक्ष डॉक्टर चंद्रशेखर राव जी है, जो हार गए हैं। इनको इसकी पार्टी को मिला है कुल सीट कितना मिला है 39, और भाजपा को यहां से मिला है 8। चलो नेक्स्ट देखिए, और ये लास्ट हमारा राज्य है जहां पर विधानसभा चुनाव हुए हैं। ये आपका पूर्वोत्तर राज्य भारत का मिजोरम। यहाँ के मुख्यमंत्री किसको बनाया गया है जी? ये मुख्यमंत्री बनाया गया यहाँ पर लाल दुहोना, लाल दुहोना, ये पूर्व आईएएस ऑफिसर रहे हैं। चलो विधानसभा सीट इसकी बात करें तो सरचिप, सरचिप ये विधानसभा सीट है।
मिजोरम की विधानसभा अध्यक्ष की बात करेंगे तो यहाँ पर बनाया गया है लालबिया कजामा। लालबिया कजामा यहाँ के विधानसभा अध्यक्ष है, ठीक है। यहाँ के राज्यपाल कौन है वर्तमान में? डॉक्टर हरिबाबू कंभमपति, कंभमपति, ठीक है, ये अभी राज्यपाल है वर्तमान में। यहाँ की कुल सीट की बात किया जाए तो कुल सीट यहाँ पर 40 है, 40, जिसमें से जो सरकार बनाया है उसका है पार्टी का नाम जोरम पीपल्स मूवमेंट पार्टी, राज्य स्तरीय पार्टी है जेडपीएम, इनको प्राप्त है 27, ठीक है। उसके बाद आपका उसके विपक्ष की पार्टी बात किया जाए तो मिजो नेशनल फ्रंट, इनको 10 है, ठीक है, और अन्य को 3। ऐसे करके ये पांच राज्य है जहां पर आपका नए नवनिर्वाचित सीएम बना चुके हैं, डिप्टी सीएम भी बनाए हैं। तो ये पांचों राज्य जो है आने वाले कोई ना कोई एग्जाम में यहां से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो आप लोग पूरे वीडियो को देखने के बाद एक नोट्स बना लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।